15 जनवरी से 21 जनवरी तक का समय कुंभ राशि के लोगों के लिए कैसा होने वाला है। जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। और आज की इस वीडियो में मैं बात करूंगी जनवरी माह के तीसरे सप्ताह की कुंभ राशि फल के बारे में। कुंभ राशि के लोगों के लिए ये सप्ताह कैसा रहेगा, ये सात दिन कैसे रहेंगे, 15 जनवरी से 21 जनवरी तक का समय किस तरह के बदलाव लेकर आएगा, कौन-कौन से ग्रह राशि बदलेंगे, कौन-कौन से परिवर्तन आपको अपनी दिनचर्या में देखने को मिलेंगे, सारी जानकारी आपको विस्तार से मिलेगी, इसीलिए वीडियो को लास्ट तक देखें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। तो सबसे पहले मैं ग्रह गोचर की बात करती हूँ कि कौन-कौन से ग्रह इस सप्ताह में राशि बदलेंगे, क्योंकि वो बहुत महत्वपूर्ण है। अब जैसे ही सप्ताह शुरू होगा तो 15 जनवरी से होगा और 15 जनवरी को सूर्य का राशि परिवर्तन है सुबह को ही, और ये मकर राशि में होगा सूर्य का राशि परिवर्तन, जो कि makarsankranti का पर्व होता है, बड़ी ही धूमधाम से मनाया जाता है, भगवान सूर्य की आराधना का होता है। तो अगले एक महीने तक सूर्य आ जाएंगे मकर राशि में। अब अगले ही दिन 16 जनवरी को मंगल, जो कि धनु राशि में अस्त अवस्था में थे, वो उदय हो जाएंगे और मंगल उदय होकर बेहद बलशाली होंगे, जो कि आपके लाभ भाव में बैठकर आपको रिजल्ट देने का कार्य करेंगे। उसके बाद उससे अगले दिन 18 जनवरी को शुक्र का राशि परिवर्तन होगा। शुक्र अभी तक आपके कर्म के क्षेत्र वृश्चिक राशि में थे, लेकिन अब वो 18 जनवरी को धनु राशि में प्रवेश कर जाएंगे, जहां मंगल मौजूद हैं। और यहाँ देखिए, मैं आपको बता दूं, यहाँ बुध भी मौजूद हैं। अब यहाँ लक्ष्मी नारायण योग पूरे सप्ताह आपको देखने को मिलेगा और इस लक्ष्मी नारायण योग का जो प्रभाव है वो पूरे सप्ताह आपको क्या क्या देकर जाने वाला है, ये आपको बताऊंगी। चंद्रमा की स्थिति की बात करते हैं कि चंद्रमा की स्थिति क्या रहेगी। तो 15 जनवरी से चंद्रमा कुंभ राशि से गोचर करेंगे और कुंभ राशि से वृषभ राशि तक जाएंगे, यानी कुंभ, मीन, मेष और वृषभ, इन चार भावों में चंद्रमा की सक्रियता बनी रहेगी। तो जो योग है वो कई तरह के बनने वाले हैं, क्योंकि चंद्रमा राहु के साथ भी युति करेंगे, शनि के साथ भी युति कर रहे हैं, गुरु के साथ भी युति करेंगे, तो योगों का भी निर्माण उसी तरह से होगा। गजकेसरी योग भी बनेगा, ग्रहण योग भी बनेगा। तो इन योगों का जो प्रभाव है वो भी किस तरह से होगा, इसके बारे में भी जानेंगे। तो चलिए विस्तार से बात कर लेते हैं अब हम कि 15 जनवरी से 21 जनवरी तक कुंभ राशि के जातकों को क्या कुछ मिलने वाला है। सबसे पहली चीज पहले ही दिन से बात करते हैं। ये जो 15 जनवरी का दिन है ये क्या है? makarsankranti का दिन, यानी कि ये दिन makarsankranti का पूजा पाठ दान के लिए विशेष होता है, क्योंकि साल में एक बार आती है और इस दिन सूर्य मकर राशि में प्रवेश करते हैं।
तो देखिए, सबसे बड़ा जो काम होता है ना इस दिन, वो होता है कि दान करना, क्योंकि इस दिन किया गया दान कभी क्षय नहीं होता, उसकी पुण्य प्राप्ति जरूर होती है। और तिल दान इस दिन किया जाता है, गुड़ का दान इस दिन किया जाता है। तिल का दान करना, गुड़ का दान करना, ऐसे व्यक्ति को करना, ये चीज़ याद रखें, ऐसे व्यक्ति को दान करना जो असहाय हो, जो ज़रूरतमंद हो, वो उसका फल आपको पूर्ण रूप से मिलेगा। लेकिन अगर आप ऐसे व्यक्ति को दान करते हैं जिसके पास सब कुछ है, तो वो आप उस वो दान आपका दान के सम, दान के बराबर नहीं माना जाएगा। तो इसीलिए इस दिन का बहुत महत्व होता है। तो आप दान जरूर करें, अनाज से जुड़ा हुआ दान, सत अनाज से जुड़ा दान, कुछ भी कर सकते हैं, गेहूं, चावल, दाल, मक्का, ज्वार, बाजरा, साबुत चना, कुछ भी आपकी मर्जी के अनुसार। और तिल और गुड़ तो है ही सबसे महान। तो इस दिन की शुरुआत आप ऐसे कर लेंगे तो ये आपके लिए बहुत अच्छा हो जाएगा। अब बात करते हैं कि आपकी राशि फिर उसके बाद क्या कहती है। तो जो चंद्रमा की स्थिति है वो होगी आपके लगन में। चंद्रमा लगन में बैठेंगे किसके साथ? आपकी राशि के स्वामी शनिदेव के साथ। तो देखिए, सप्ताह की शुरुआत मैं आपको बताऊं, सप्ताह की शुरुआत आपके लिए अच्छी होने वाली है। और जो मन आपका किसी कारण से परेशान था ना, वो मन आपका ठीक होगा आपके अपनों के साथ मिलकर। और मेहनत आपने की है, परिश्रम पर आप यकीन करते हैं, तो मेहनत का फल आपके आसपास होगा। बस थोड़ा सा संयम से काम लेना है, क्योंकि चीज़ें कई बार क्या होता है, जब हम सोचते हैं जब प्राप्त नहीं होती, लेकिन आपको सिर्फ मेहनत करनी है, फल आपको बहुत अच्छा मिलेगा और उस रिजल्ट से आप बेहद खुश भी होंगे। इस सप्ताह में आपके लिए हितकारी चीज़ें कई होने वाली हैं। आपको अपने कार्यक्षेत्र में चीज़ें पहले से काफ़ी बेहतरी की तरफ बढ़ती हुई दिखाई देंगी। और देखिए, जिस कामयाबी को पाने के लिए आप छोटे मोटे लोगों और कर्मियों की मेहनत का को भी शामिल कर रहे थे, उस कामयाबी से आपको खुशी मिलने वाली है, क्योंकि ये समय खुशियां मनाने का भी है। आपके बारहवें भाव में चंद्रमा की स्थिति होगी, बहुत अधिक नहीं शुभ रिजल्ट देगा ये, लेकिन कुछ ऐसी चीज़ें हैं जहां आपको बहुत अच्छे रिजल्ट देखने को मिलते हैं। जैसे प्रोफेशनल तौर पर आपके अधिकारी आपके साथ खुश रहेंगे, आपके कारोबार में अच्छी स्थितियां बनेंगी और धन लाभ इस सप्ताह में आपको ज़रूर होगा और साथ में खर्चे का योग भी है। लेकिन आप अपने भविष्य को सिक्योर करने के लिए इस सप्ताह में काफ़ी कुछ करने वाले हैं। इस सप्ताह में जो मंगलवार का दिन आएगा और बुधवार का दिन आएगा, उसमें आपको थोड़ा सा सावधानी रखनी है। किस चीज़ के लिए सावधानी रखनी है? किसी को उधार नहीं देना है। उसके बाद बुधवार से ही स्थितियां जो हैं वो बहुत अच्छी होनी शुरू हो जाएंगी, कामकाज में तेजी आनी शुरू हो जाएगी, लोगों का सहयोग भी प्राप्त होगा और साथ में यात्राओं का योग भी बनेगा। आपके भाई बहन हैं तो उनसे भी आपको सहयोग की प्राप्ति होगी। और शनिवार का जो दिन होगा उस दिन आपको थोड़ी स्वास्थ्य की स्वास्थ्य संबंधी परेशानी हो सकती है, वहाँ थोड़ा ध्यान रखें। और एक चीज़ और ध्यान रखनी है, ऑनलाइन फ्रॉड जो होता है ना, इससे बहुत सावधानी आपको रखनी होगी इस दौरान में।
इस दिन तो खास तौर से जो शनिवार का है, ऑनलाइन फ्रॉड से बहुत सावधानी रखनी है। किसी को भी अपना कहते हैं ना ओटीपी वगैरह ना दें, लेकिन इस चीज़ का ध्यान आपको रखना है। जो स्टूडेंट्स हैं उच्च स्तर की पढ़ाई कर रहे हैं, ये समय उनकी पढ़ाई में थोड़ा बाधा उत्पन्न कर सकता है, तो अपने मन को एकाग्र करने की हर संभव कोशिश आपको करनी होगी, तभी जाके तो आपको अच्छी सफलता मिल पाएगी। और अगर मन इधर उधर भटकता रहा तो बाद में आपको ये चीज़ें बड़ी याद आने वाली हैं। गुरु मीन राशि में, सूर्य शुक्र द्वादश भाव में, एकादश भाव में जो मंगल है वो भी उदय हो जाएंगे। शुक्र यहाँ राशि परिवर्तित कर जाएंगे 18 को। तब क्या होगा, जो पॉलिटिक्स से जुड़े लोग हैं उनके लिए सफलता मिलनी होगी, उनको अपने बलबूते पर कुछ कर दिखाने का मौका मिलेगा। कोई गुरुवार के दिन गृह निर्माण संबंधी कार्य प्रारंभ हो सकता है, ये दिन उस चीज़ के लिए बहुत अच्छा है। और साथ में जॉब करते हैं, व्यवसाय करते हैं, उन चीज़ों से अच्छे लाभ के योग भी बने हुए हैं। इस सप्ताह में एक कार्य करें कि जब आप किसी अच्छे काम के लिए निकलेंगे घर से तो अपने पिता का चरण स्पर्श और उनका आशीर्वाद लेकर निकलें, वो कार्य आपका ज़रूर बनेगा। वो का, उस कार्य से आपको अच्छे लाभ की प्राप्ति भी होगी, वहाँ कार्य आपका बहुत अच्छे से बनने वाला है। अब यहाँ देखिए खर्चे का योग भी है, कुछ फिजूल खर्ची को लेकर आप थोड़े चिंतित हो सकते हैं, आपको अपने साथी से लेक्चर भी सुनने को मिल सकते हैं, तो थोड़ा सा ध्यान रखें अपने खर्चे पर, ताकि अपनी जो आर्थिक स्थिति है उसको आप मजबूत बनाकर रखें। ये सप्ताह मैं आपको बताऊं हितकर आपके लिए साबित होगा और इस सप्ताह वाकई में चीज़ें पहले से काफ़ी बेहतरी की तरफ बढ़ती हुई प्रतीत होंगी। ऐसे में आप जो आपके नीचे काम करते हैं, जो आपके सहकर्मी हैं या फिर जिन्होंने आपकी मेहनत की, आपकी मेहनत में आपका साथ दिया है, उनसे हमेशा दुआ सलाम करके आप निकलेंगे तो अच्छा रहेगा। शैक्षिक सफलता, देखिए परीक्षा की प्रतियोगिता, परीक्षा प्रतियोगिता की तैयारी अगर स्टूडेंट्स जो कर रहे हैं तो उनके लिए बहुत अच्छा योग है सफलता प्राप्त होने का, और साथ में आपका परिवार भी बहुत प्रोत्साहित करता हुआ दिखाई देगा। कोई शिक्षक, कोई गुरु आपको कोई ज्ञान की कुंजी भेंट स्वरूप प्राप्त कर सकता है जो आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होगी, क्योंकि वो आपको एक राह दिखाने का काम करेंगे। और गुरु का हाथ जब आपके सर पर हो तो चीज़ें अपने आप अच्छी होनी शुरू हो जाती हैं। मैं कहूँगी ये सप्ताह आपके लिए अच्छा है। और जो ये जो कई ग्रहों का जो प्रभाव है, जो कई ग्रह राशि बदल रहे हैं, जैसे पंद्रह को सूर्य मकर राशि में है, तो ये आपके लिए देखिए एक तो गवर्नमेंट जॉब के लिए बहुत अच्छे हैं, स्टूडेंट के लिए प्रतियोगी परीक्षा के लिए बहुत अच्छे हैं और आपके पिता की बॉन्डिंग के साथ अच्छे हैं। मंगल और शुक्र और बुध ये तीन ग्रह आपके लाभ के भाव में हैं। लक्ष्मी नारायण योग बनाएंगे तो लक्ष्मी आना तो तय है कि धन की देवी लक्ष्मी प्रसन्न होंगी और धन आपके पास आएगा। 18 जनवरी से ये चीज़ें आपके लिए होनी शुरू हो जाएंगी और बहुत अच्छे रिजल्ट आपको मिलेंगे। उपाय के तौर पर मैंने आपको बताया कि 15 जनवरी को आपको क्या करना है और ये उपाय बहुत उत्तम है जो बहुत अच्छे रिजल्ट देने का आपके लिए काम करेगा। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।